दोस्तों नमस्कार मैं हूं रोहिद दुवेदी और स्वागत हाफ का मेरे इस वीडियो ट्यूटर दें आज का जो टॉपिक है वो है अपोलो माइक्रो सिस्टम कैसे 6 वंत में 92% का रिटन दिया है और कैसे इस टॉक बना एक बड़ा मल्टिवेगर और आने वाले समय में कितन रिटन दे सकता है चलिए जानते हैं इसके टेक्निकल और फड्नमेंट पहले यह जानेंगे कि अपोलो माइक्रो सिस्टम करता क्या है तो मैं बताना चाहूंगा कि अब दोस्तों यह सर्विसे ज़ो प्रवाइक करता है यह वह करता है यह सर्वीश प्राजंश में श्यच्स में स्पेस सिस्टम में और आशन्यांग कंपनी के fundamental जानने से पहले हम company के stock के price के बारे में देखते हैं अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 234 रूपीज का price चल रहा है और almost 6 month में 92% का return दिया है अकेले Apollo Microsystem Limited ने और मैं अगर इसके technicals की बात करूँ तो technical पे चलते हैं अगर आप देखोगे तो लगभग लास्ट 6 month में यह stock 120 रूपीज से 230 रूपीज के आसपास गया है almost 92% और आप देखोगे कि जो इसका बड़ा breakout आया है वो आया है लगभग लगभग 175 रूपीज के आसपास तो यह इस तरीके का यह इस लेबल का मल्टी वेगर है लेकिन रुकिए यहां पर मैं आपको सबसे पहले इसके fundamental के बारे में बताता हूँ क्योंकि fundamental इसका बहुत strong है और fundamental के बाद आप decide कर सकते हैं कि इस multi वेगर में कितना return आ सकता है दोस्तों Apollo Microsystem make in India जैसा कि मैंने कहा pure Indian brand अब आते हैं इसके fundamental पे Apollo Microsystem ने 14 नॉबंबर 2022 को न्यूज पेपर पे अपनी unaudited financial result जो है quarter index second quarter half quarter कह सकते हैं और half yearly उसको इन्होंने show किया वहाँ पर publish किया तो चलिए चलते हैं उस important fundamental पे जो इनका unaudited report आया है Apollo Microsystem के unaudited results पे अगर मैं आपको यहाँ पे बात करूँ कुछ differences की जो इनका quarter ended है 36 2022 और 39 2022 लास्ट टू quarter की comparison मैं पहले आपको दिखाऊंगा जो इनका total net profit है before tax यह वाला आप दिखेंगे कि 36 2022 को 163.73 था लैक्स में और अभी अगर आप देखोगे just double 328.67 अब सीधा सा simple सा fund है कि previous quarter में 163 था अभी 328 है almost double इससी वज़े से company ने last quarter में last six month में कह सकते हो आप कि लगभग 92% करितन दिया ठीक है अगर आप इसकी earning per share को देखोगे तो almost double almost double अगर आप इनका profit before tax देखोगे वो भी पहले 356 था 491 अगर आप इसको उसके पहले के भी quarter से compare करोगे न तो उससे भी ज्यादा आया है इसका इस quarter का profit before tax जो की बहुत बड़ी बात है दोस्तों यहां पर इसके कुछ important है जैसे profit before tax अगर आप देखोगे तो 328 आया है इस quarter में previous quarter में 163 था तो almost double उसके पहले 275 था ठीक था लेकिन इस बार जो आया है बहुत ही सांदा रहा है और यह जो profit report है न दोस्तों यह पूरी कहानी बया कर रहा है कि market में इस stock में last three month four month में क्यों इतना return दिया अब upcoming जो इसके news हैं upcoming जो इसके reports है मैं वो आने वाले share जो है अभी through 34 के आसपास चल रहा है अगर मैं इसके stop loss की बात करूँ अगर कोई इसे multi bagger को purchase करता है तो stop loss इसका 200 के आसपास होगा लेकिन जो upcoming target होंगे दोस्तों वो होंगे 300 से लेके 400 उपीज तक का बहुत ही short term में यानि आप एक कह सकते हो कि सिर्फ एक quarter अगर आप invest कर देते हो इसमें सिर्फ 3 मंत अगर आप invest कर देते हो तो आपको almost 30 से 40% तक का return बहुत easily निकल कर आ सकता है Apollo Microsystem Limited से तो thank you so much दोस्तों watching this video मेरी कोसित रहती है कि आप लोगों तक genuine और बहुतर से बहुतर चीज़े लेकर आओ आओ आज के इस multivagger के बारे में बहुत सारा research मैंने करके आपको बहुत सारी चीज़े आपके सामने लाया है तो जो लोग भी invest करते हैं बहुत ही अच्छा और बहु दलकर आ सकता है थांक यू सो मुझ फो वाचिंग इस वीडियो